वो हम लोग हाजत में नहीं जाएंगे ना, अंदर भेजने वाला विजुअल चाहिए ना। ले जाइए, थोड़ा पीछे मुड़ के देखते जाइएगा, थोड़ा बाय कर दीजिए, बाय कर दीजिए।
पीछे मुड़ जाएगा भैया एक बार इधर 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 भाई।
किसी ने कहा कि भारत मुर्दाबाद? कभी आपने सुना? नहीं कहेगा। सबों को जिंदाबाद की चिंता है। jharkhand जिंदाबाद होना चाहिए, झारखंडी जिंदाबाद, खतियानी जिंदाबाद होना चाहिए।
अभी हमारे साथ हैं सिल्ली के पूर्व विधायक अ, amit mahto जी हैं। सबसे पहले सर, अगर आप बार-बार अगर सरकार के खिलाफ आप बोलते हैं और अगर बार-बार आप jail ही जाते रहेंगे तो फिर यहाँ के युवाओं का भविष्य कैसे होगा? जब भी आप सरकार के खिलाफ बोलते हैं आपको jail भेज दिया जाता है।
जी बिल्कुल, सरकार हो या फिर कोई अफसर हो जो मनमानी करे, जो भ्रष्टाचारी हो, गलत काम करे, जो गलत मंशा रखता हो, तो उसके अगेंस्ट में सर ये हमारे खून में है, हम उसका विरोध करेंगे। और jail जाना ये हमारे स्वभाव में है। अगर सरकार चाहे तो हमें एक नहीं हज़ार बार भेज दे, लेकिन हमें रोक नहीं सकती है गलत कार्यों का विरोध करने को लेकर। और ऐसा नहीं है कि हम jail चले जाएंगे तो और सारे व्यवस्थाएं रुक जाएंगी, ठप हो जाएंगी। हमारे यहाँ के जो बच्चे हैं वो और बेहतर तरीके से मजबूती के साथ इस लड़ाई को लड़ेंगे।
परिस्थितियाँ चेंज नहीं होगी अगर आप बार-बार jail जाते होंगे। उसको चेंज करना है। jail जाने से ठीक है, आप jail जा रहे हैं, jail से बाहर आ जा रहे हैं, तकलीफ आपको भी हो रही है, बाहर के लोग, बाहर में जो लोग हैं युवा, उनको भी तकलीफ हो रही है, लेकिन वो परिस्थिति कैसी चेंज होगी, कभी चेंज होगी?
जी बिल्कुल, परिस्थितियाँ चेंज होगी, आने वाले दिनों में दिखेगा सर। ये 2024 बहुत दूर नहीं है। 24 में यहाँ के जो खतियानी हैं, हम बार-बार खतियानी का इसलिए जिक्र करते हैं क्योंकि हमारा मानना नहीं, पूरे jharkhand का ये मानना है, झारखंडियों का मानना है कि जो भी खतियानी है वही झारखंडी है। और आने वाले दिनों में खतियानी इसका मुंहतोड़ जवाब देंगे 2024 में। जितने भी लोगों ने, जितने भी मतलब पक्ष के हों या फिर विपक्ष के लोग हों, सत्ता में बैठे मंत्री हो या फिर विधायक हो या फिर सांसद हो या फिर मुख्यमंत्री हो, तमाम ऐसे लोग जिन्होंने भी हमारे खतियानियों के हक हुकूक को मारा है, तमाम ऐसे लोग जिन्होंने अधिकारों को छीनने का काम किया है हमारे, तमाम ऐसे लोग जिन्होंने हमारी नौकरियों को लूटा है और दूसरों को बेचने का काम किया है बाहर, बाहर के लोगों के हाथों, तो ऐसे लोगों को मुंहतोड़ जवाब मिलेगा सर 24 में और व्यवस्था चेंज होगी, ये मेरा मानना है, लोगों का मानना है।
आप भी khatiyan की बात करते हैं, jairam mahto भी khatiyan की बात करते हैं, सूर्य सिंह बेसरा भी khatiyan की बात करते हैं, बीच में लुबिन हेम्ब्रम है वो भी khatiyan की बात करते हैं, तो जनता किसको समझेगी, किसको देखेगी? आप अगर 2024 की बात कर रहे हैं कि बदलाव आएगा, तो आप लोग ही अगर एकजुट नहीं हैं तो फिर जनता किस ओर बैठेगी, किस ओर जाएगी, जब सब लोग ही khatiyan की बात कर रहे हैं?
देखने,
अभी
देखने की बात नहीं है सर, जो गलत है गलत लोगों को देखने की बात है, हमें क्या देखेगी। लोग अपने अधिकारों के प्रति सजग हैं। गलत वैसे लोग जो हैं जिन्होंने हमारे अधिकारों को हमसे छीना है, वैसे लोगों को मुंह तोड़ जवाब देगी। और तमाम ऐसे आंदोलनकारी, सारे आंदोलनकारियों का एकमात्र मकसद है khatiyan के आधार पर स्थान नीति बने, khatiyan के आधार पर नियोजन नीति बने। कहाँ कोई किंतु परंतु, कोई डाउट नहीं है। सबों की राहें अलग हो सकती है, मंजिल एक है। इसलिए
कोई तो पहल करे सब लोग साथ आने के लिए, कोई पहल नहीं हो रही है।
सारे लोग साथ हैं। कौन कहता है कि अलग अलग है? किनसे पूछ लिया आपने, किसी ने कहा कि अलग है?
कोई तो नहीं दिख रहा है अभी कि आप jairam महतो अलग पार्टी बना रहे हैं, सूर्य सिंह बेसरा अलग पार्टी बना रहे हैं, आप अलग पार्टी बना रहे हैं।
सर, पार्टियों से क्या होता है? ये इतना बड़ा विशाल देश है, तमाम देश में बहुत सारी पार्टियां हैं। किसी ने कहा कि भारत मुर्दाबाद? कभी आपने सुना? नहीं कहेगा। सबों को जिंदाबाद की चिंता है। jharkhand जिंदाबाद होना चाहिए, झारखंडी जिंदाबाद, खतियानी जिंदाबाद होना चाहिए, इस बात की चिंता है।
ये आप देख रहे थे Panchayat News. नमस्कार।